तो देखिये अभी हमें इसको सॉल करना है दिया गया है हमारे पास जो डेटा है वो देख लेते हैं कि डी सी है और कोश्चन नमर बन है डिप्रींसियेट क्या है डिप्रेंसियेट इसको दिश फंगशन सबसे पहले से हम तो रिंगे और हम लोग जानते हैं कि साइने इसको जो formula होता है न, सिफ sin x का वो था 2 sin x y 2 cos x y 2, कल आप लोग पढ़े थे अब 1 plus cos x का formula आप लोग जानते हैं रासन, बोलो 1 plus cos x का formula गलत, 2 cos square x y 2 होगा पलस में, ठीक वो याद रखेगा, क्योंकि 1 plus cos 2 x का होता है 2 cos square x only ठीक है, चलेगा याद रहेगा आप लोग को ठीक है, तो वो बहुत unique point है अब हम इस formula को यह apply करने वाले हैं 5 ब्राबर 10 inverse होगा होगा 2 sin x y 2 cos x y 2 होगा अब बटे में होगा 2 cos square x y क्या होगा, 2 होगा कट जाएगा न, 2 से 2 कट गया cos से cos कटेगा तो नीचे क्या आएगा cos x y 2 आएगा y is equal to 10 inverse है और बचा हमारे पास sin x y 2 cos x y 2 बचा अगर हम इसे तोड़ें तो हम दोबारा लिख सकते हैं इस चीज को छोटा कर देते हैं preview करके, ठीक है या इसको मूपर ले जा सकते हैं और लिख सकते हैं y is equal to 10 inverse 10 x y 2 होगा let, assume कर लेते हैं let की हम माल लेते हैं generally तो मानने से कोई फाइदा भी नहीं है तो मैं back करके बना देता हूँ cancel out हो जाएगा 10 10 cancel होगा x y 2 आएगा रोसल dy dx बरावर कितना आएगा 1y 2 लीजे या आपके लिए अगर आपको फर्मूले याद होता ताप असानी से इसको solve कर देते it's not a very difficult problem of mathematics okay पांचमा और छथा हम देख लेते हैं अगले